नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे फॉर्म 26 एएस के बारे में। वैसे तो इस फॉर्म का संबंध पूरी तरह से प्रत्यक्ष कर यानी कि आयकर से संबंधित है। आपको आयकर विवरणी यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न भरते वक्त इस फॉर्म 26 एएस को अवश्य देखना चाहिए। इस फॉर्म में मुख्य रूप से क्या-क्या सूचनाएं होती हैं और आप इसे किस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, उन पर चर्चा करने से पहले हम इसके कुछ रोचक पहलुओं पर बात करेंगे। दोस्तों, मेरा नाम है अमृत सिंह और यदि ये वीडियो आपको काम का लगे और पसंद आए तो इस वीडियो को अवश्य लाइक करें, साथ ही इसे शेयर करें और अभी तक यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। दोस्तों, संभवतः आप सभी ने यह सुना हो कि अमुक व्यक्ति ने अच्छे घर परिवार और दहेज के लालच में झूठ बोलकर विवाह किया हो। कई लोग किसी कंपनी या संगठन में काम तो बहुत छोटे से पद पर करते हैं, पर वे दावा ये करते हैं कि बहुत ही ऊंचे पद पर कार्यरत हैं। इसके लिए कई बार अपने झूठ को सच्चा साबित करने के लिए वे जाली कागजात और कई जाली गवाह भी तैयार कर लेते हैं, जो कि उनके झूठ को सच्चा साबित कर सकें। मैं एक उदाहरण देता हूँ। एक व्यक्ति एक एयरपोर्ट पर पोर्टर यानी कि कुली का काम करता है, लेकिन दावा करता है कि वह एक एयरलाइन में पायलट है। अपने दावे को साबित करने के लिए वह अपने रहन-सहन, पहनावे ओढ़ावे, चाल चलन तथा मित्रों आदि में भी आवश्यक परिवर्तन ले आता है। कुछ कुछ गोविंदा की पिक्चर कुली नंबर वन की तरह। आपको एयरपोर्ट में प्रवेश करने की अनुमति नहीं है तो आप किस प्रकार उसके झूठ का पर्दाफाश कर सकते हैं? क्या इस झूठ को पकड़ने का कोई तोड़ है? जी हाँ, आयकर विभाग द्वारा जारी किया जाने वाला फॉर्म 26 एएस ऐसी सभी बातों का तोड़ है। आइए एक दूसरी स्थिति को भी देखते हैं। एक व्यक्ति आपकी पहचान चुराकर किसी दूसरी जगह पर आपके नाम से ही कोई नौकरी पा लेता है। यदि ऐसा होता है तो आपको इसका पता फॉर्म 26 एएस से लग सकता है। दोस्तों, यह फॉर्म 26 एएस आखिर है क्या? फॉर्म 26 एएस में आपके पैन कार्ड के नाम पर सभी स्रोतों से आपको मिलने वाली आय एवं कर संबंधी सूचनाओं का संग्रह होता है, जैसे कि कुल वेतन एवं आयकर, सावधि जमा राशियों यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट से मिलने वाली ब्याज, एक सीमा से अधिक कीमत की अचल संपत्ति को खरीदने पर स्रोत पर कर कटौती तथा स्वयं आपके द्वारा आपके पैन कार्ड के विरुद्ध किए गए भुगतान की सभी सूचनाएं, आयकर विभाग द्वारा जारी किए गए रिफंड की सूचनाएं आदि इस फॉर्म 26 एएस में होती हैं। आयकर विवरणी यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न भरते वक्त संबंधित वित्त वर्ष के फॉर्म 26 एएस को अवश्य देखना चाहिए। फॉर्म 26 एएस में आय एवं कर संबंधी सभी आंकड़े वित्त वर्ष के अनुसार एकत्र किए जाते हैं। यह इस बात का भी द्योतक है कि आपको प्राप्त होने वाली आय एवं आपके द्वारा भुगतान किए गए कर की कितनी सूचनाएं सरकार के पास पहले से ही उपलब्ध हैं। आयकर विवरणी भरते समय आप कम से कम इन सूचनाओं को तो नहीं ही छुपा सकते हैं। वेतन, पेंशन, एक सीमा से अधिक निवेश, ब्याज तथा कर आदि से संबंधित सभी आंकड़े संबंधित संस्थाओं द्वारा सरकार द्वारा विहित प्रक्रिया के अंतर्गत विभिन्न डिजिटल प्रणालियों के माध्यम से अद्यतन यानी कि अपडेट किए जाते हैं। एकीकृत डिजिटल प्रणालियों द्वारा ये आंकड़े सभी संबंधितों के पैन कार्ड के विरुद्ध अद्यतन हो जाते हैं। फॉर्म 26 AS देखने अथवा इसकी पीडीएफ प्रति प्राप्त करने के दो तरीके हैं। आप चाहें तो इसे आयकर विभाग की वेबसाइट में लॉगिन करके देख सकते हैं। इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए आपको वैसे भी इनकम टैक्स विभाग की साइट में लॉगिन करना होता है। सफलतापूर्वक लॉगिन होने के बाद आपको ई फाइल और उसके बाद इनकम टैक्स रिटर्न्स और फिर उसके बाद व्यू फॉर्म 26 AS में आना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद यह वेबसाइट आपको ट्रेसेस की वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर देगी। इस ट्रेसेस की वेबसाइट पर पहुंचने के बाद आप अपना फॉर्म 26 AS देख सकते हैं। फॉर्म 26 AS को देखने का दूसरा तरीका यह है कि आप ट्रेसेस की वेबसाइट पर ही अपना एक अकाउंट बना लें, क्योंकि आप किसी भी माध्यम का प्रयोग करें फॉर्म 26 देखने के लिए अंततः आपको ट्रेसेस की वेबसाइट पर ही आना है। अंतर मात्र यह है कि यदि आप ट्रेसेस की वेबसाइट में रजिस्टर करके लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर आप सीधे तौर पर पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, जबकि यदि आप इनकम टैक्स विभाग की साइट से लॉगिन करने के बाद ट्रेसेस की साइट पर पहुंचेंगे तो आप पहले HTML या फिर टेक्स्ट फाइल ही देख पाएंगे और उसके बाद यदि आप चाहें तो उसे पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हैं। पूर्व में फॉर्म 26 AS को देखने की सुविधा इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी उपलब्ध थी, जिसे कि अब बंद कर दिया गया है। कारण मुझे नहीं मालूम। दोस्तों, चूंकि फॉर्म 26 AS पैन यानी कि परमानेंट अकाउंट नंबर के ऊपर होने वाली सभी आय तथा कर संबंधी सूचनाओं का संग्रह है, अतः इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि आयकर विवरणी भरते समय आपको फॉर्म 16A, 16B के अलावा फॉर्म 26 AS को भी अवश्य देखना चाहिए, ताकि आपकी आयकर विवरणी सही हो और आपको आगे चलकर किसी भी दिक्कत का सामना न करना पड़े। दोस्तों, आइए अब इस वीडियो के मूल प्रश्न की ओर वापस आते हैं। इस फॉर्म 26 AS की मदद से आप किसी व्यक्ति की पद एवं आय संबंधी दावों की पुष्टि किस प्रकार कर सकते हैं, आइए देखते हैं।
जिस व्यक्ति के दावे की पुष्टि आप करना चाहते हैं उसे अपने सामने मोबाइल, लैपटॉप या डेस्कटॉप पर उसका फॉर्म 26 AS online दिखाने को कहें। यकीन मानिए, झूठे आदमी पर तो मानो वज्रपात हो जाएगा। फॉर्म 26 AS में आपको उस व्यक्ति के द्वारा विभिन्न स्रोतों द्वारा प्राप्त होने वाली आय दिखाई देगी। इसके अलावा उस व्यक्ति द्वारा पूर्व में कितना कर सरकार को दिया गया है तथा वर्तमान में दिया जा रहा है, उससे आप उस व्यक्ति की वास्तविक आय तथा पद का अनुमान लगा सकते हैं। इसके अलावा किसी कंपनी या रोजगार प्रदाता द्वारा उस व्यक्ति के पैन कार्ड के विरुद्ध यदि कोई कर जमा किया जा रहा है तो उससे आपको उस व्यक्ति के पहचान पत्र को देखे बिना यह पुष्टि हो जाएगी कि वह किस कंपनी में कार्यरत है। अतः आप उस व्यक्ति के दावों की सही सही पुष्टि कर सकते हैं। तो दोस्तों, निकट भविष्य में यदि आप अपने घर, परिवार आदि में विवाह के लिए लड़का अथवा लड़की देखने जा रहे हैं तो फॉर्म 26 AS को सदैव ध्यान रखें। अन्य किसी कागजात को देखने के बजाय फॉर्म 26 AS पर जोर दें, क्योंकि इसे फर्जी बना पाना बेहद ही मुश्किल कार्य है, क्योंकि कोई भी कंपनी किसी भी व्यक्ति के विरुद्ध अकारण ही सरकार को टैक्स नहीं देगी। इसके अलावा आपकी पहचान को चुराकर यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य जगह नौकरी कर रहा है तो उसके रोजगार प्रदाता द्वारा उसकी दी जाने वाली आय एवं कर संबंधी आंकड़े भी आपके पैन कार्ड के नाम पर अद्यतन होंगे, जिसके आधार पर पुलिस में शिकायत देकर आप उस जाली व्यक्ति को पकड़वा सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको रोचक लगा होगा और थोड़ी बहुत जानकारी भी मिली होगी। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और यदि आपको पसंद न भी आया हो तो कम से कम हमारी कमियों से हमें अवगत अवश्य कराएं। अगली वीडियो में हम उन कमियों को दूर करने का प्रयास करेंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।